बीच में एक strong rumor आया था कि Deadpool 3 में TV और Mobius दिख सकते हैं पर अब Hugh Jackman के एक interview ने ये चीज confirm किया है more or less तो चले जानते हैं क्या है उस interview में जो confirm करता है TV और Mobius का inclusion Deadpool 3 में और वेलकम तो दे चैनल जो प्लाटफॉर्म है MCU, DC और फिल्मों की हर ख़बर का Just in a review Ryan Reynolds ने एक वीडियो के थ्रू 2022 में confirm किया था कि Deadpool 3 बन रही है जिससे Deadpool MCU में entry करेगा पर इस फिल्म में Hugh Jackman भी वापसी करेंगे उनके famous किरदार Wolverine के रूप में जो उन्होंने Fox के X-Men Universe में 17 साल तक निभाया है ये भी उसी वीडियो में confirm किया गया पर ये हो कैसे सकता है You have questions जब Hugh ने confirm किया कि Logan में उनके करेदार की death को change नहीं किया जाएगा यानि Logan जैसी iconic film के proceedings को छेरा नहीं जाएगा Logan Logan takes place in 2029, totally separate thing Logan died in Logan, not touching that अब Hugh Jackman कि इस interview में कुछ हिंच मिल रहे हैं जब Hugh ने कहा ये क्या है ये time traveling device जो MCV में already है मुझे लगता है कि ये वो tempettes है इसका इस्तमाल करके Sylvie AK Lady Loki time travel कर रही थी छप छुपा कर और TVA यानि Loki के time variance authority के officials भी इसी का इस्तमाल करके time lines में जा रहे थे इसी की बात Hugh ने इस interview में की होगी मुझे लगता है कि Loki 2 में Deadpool दिख सकता है Cameo में जहां वो tempette चुराएगा और पहुंच जाएगा उस दुनिया में जहां Hugh Jackman का Wolverine रहता है कई साल पहले Reynolds एक बड़ी travel movie बनाना चाहते देड़पूल और Wolverine के साथ ये वही travel movie होगी पर ये वाला time travel movie होगा जहां दोनों अलग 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 time lines में घुमेंगे और TVA को छेरेंगे unauthorized time travel करके और उनके पीछे रहेगा Mobius यानि actor Owen Wilson का किरदार और TV officials इसी तरह Loki और Owen के TVA के दुनिया Deadpool को MCU की दुनिया में लाएगा as a time traveling criminal आपको याद होगा कि Sylvie यानि Lady Loki के He Who Conquers को माणने के बाद timeline में बड़ा बदलाफ हो गया था इस नए timeline में Loki एक अलग timeline में चला गया था जहां Kang He Who Conquers की मूर्तियाफ TVA headquarters में हैं और Mobius और बाखी लोग Loki को नहीं पैचान यही Mobius Deadpool के पीछे पढ़ेगा जो Tempad लेके भागेगा और Wolverine से बीच में मुलाकात होगी Wade Wilson A.K. Deadpool की तो यह सब कुछ इस interview के इस line के through more or less confirm हुआ है कि Deadpool 3 में Wolverine के अलावा TV और Mobius भी दिख सकता है जो strong rumors पर एक महुँआ लगाती है कुछ recent videos जैसे My 10 Best Films of 2022 आखिर में है चेक आउट कीजेगा आप सबको Happy New Year 2023 Hopefully इस साल बेटर फिल्मे और content देखने को मिलेगा और सारे content के information, reviews और breakdowns के लिए देखते रहिए ज़से nerdy view ज़से nerdy view के updates के लिए और छोटे बड़े snippets के लिए फॉलो कीजिए on twitter at the rate pro nerdy view 201 में कुआप में आप मुझे फॉलो कर सकते हैं at the rate pro nerdy view पे और pro need diary blogspot.com में आपको updates मिल जाएंगे